जोहार, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं दिनेश श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं A D live.
ramnavmi का पर्व जमशेदपुर में बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है और ramnavmi का पर्व इतना सेंसिटिव होता है कि पुलिस प्रशासन से लेकर सभी बहुत अधिक इस पर्व को ध्यान देते हैं।
नमस्कार, मैं संतोष अखाड़ा एग्रीको का सचिव हूँ। हमारा ये अखाड़ा का शुरुआत उन्नीस सौ उनहत्तर से हुआ है और इस साल हम लोग चौवनवा वर्ष मनाने जा रहे हैं। हमारे यहाँ पे बहुत ही शांतिपूर्वक जुलूस निकलते आ रहा है। हर बार हमारा डंका हमारा खड़गपुर से है, हर साल की भांति वो इस साल भी खड़गपुर से ही हमारा है।
डंका डंका कहाँ से है? क्या संदेश देना चाहते हैं?
संदेश यही है कि ये जो पर्व है हम लोग सारे लोग भाईचारा और शांतिपूर्ण के साथ संपन्न कराएं, यही कर रहे हैं प्रभु से, यही कामना करते हैं नगरियों से।
हमारे साथ संतोष कुमार जी हैं
अखाड़ा के लाइसेंसी और संचालक।
जो अखाड़ा के लाइसेंस और संचालन तो जी से बात करते हैं कि यह पर्व कैसे शुरुआत हुआ, क्योंकि आज संतोष जी ramnavmi में आपके सामने वह इतिहास के पन्ना खोलेंगे कि कैसे शुरुआत हुआ और ramnavmi में क्या संदेश देना चाहते हैं।
इन्हीं के मतलब।
सबसे पहले मैं आपका A D live का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। मेरे अखाड़ा के प्रांगण में आप आए हैं, उसके लिए आपको सभी पत्रकार बंधु को बधाई। उसके बाद मैं इस पूजा को उन्नीस सौ उनहत्तर में पूजा किए थे।
मतलब नाइनटीन सिक्सटी नाइन उस समय कितना उम्र होता होगा
उनहत्तर में पूजा की शुरुआत मेरा उस समय मेरा पिताजी थे, मेरा उस समय अठारह या उन्नीस बीस साल उम्र होता था। मैं टाटा स्टील ज्वाइन किया था और छोटा सा टाटा स्टील का एल फोर क्वार्टर अलॉटमेंट हमको हुआ था। उसी क्वार्टर से मैंने पूजा का शुरुआत किया और आज मैं भव्य पूजा कर रहा हूँ। मेरा चौवन साल पूजा का हो रहा है।
और पत्रकारिता भी करते थे।
पत्रकारिता अभी भी कर रहे हैं और उस समय भी हम फ्रीलांसिंग में थे।
तो इतना पूजा मतलब आप तो उस दौर भी देखे हैं कि जिस समय मतलब ramnavmi का टाइम राइट भी होता था और सब बहुत सेंसिटिव हुआ करता था, और आज यह दौर जिसमें पूरी तरह शांत हो चुका। क्या ramnavmi में और उस समय का ramnavmi में अभी का ramnavmi में क्या फ़र्क आ चुका है?
पहले का ramnavmi और अभी का ramnavmi में बहुत फर्क है। पहले लोग अखाड़ा खेलते थे, तलवारबाजी करते थे, लाठी का। अब लोग लाठी नहीं खेलते हैं, अब लोग पूजे विसर्जन जुलूस में ज़्यादा नाच गान करते हैं। दूसरी बात, पहले का जो पूजा था बहुत सेंसिटिव था, बहुत सेंसिटिव था पूजा। अभी अभी पूजा करना अब पहले से करने में बहुत फ़र्क है।
अभी तो प्रशासन का बहुत दबाव रहता है पूजा को लेके।
तो क्या करें, प्रशासन को भी तो देखना है शहर में।
नहीं, प्रशासन सही है अपना जगह पे, प्रशासन सबको नहीं करता है। जो लोग बदमाशी करते हैं उन्हीं को ही उन्हीं को ही प्रशासन तंग करता है, बाकी लोगों को कभी प्रशासन हाथ नहीं डालता।
अच्छा, चौवन साल आप पूजा को किए तो कुछ ऐसा हादसा, कुछ घटना ऐसा कुछ हुआ?
अभी तक तो मेरा अखाड़ा में कोई भगवान बजरंगबली का से किसी अखाड़ा में हादसा नहीं हुआ, ना आज तक किसी से मारपीट हुआ।
अच्छा, शुरुआत आपने कैसे किया घर में एक इतने बड़े पूजा का आयोजन?
एक हमको सुनिए, मैं सबसे पहले रोहन अखाड़ा का मैं सेक्रेटरी था, वहीं मैं अखाड़ा सीखा हूँ, वहीं मेरा बेटा भी सीखा है, मेरा बेटा भी वही अखाड़ा सीखा। मेरा आज मेरा बेटा राजेश कुमार इस अखाड़ा का सचिव है, इस अखाड़ा का सचिव है। मेरा बात अखाड़ा को यही गाइड करेगा।
अच्छा, इस बार के जो यंग स्टार है, क्योंकि आजकल पहले हम लोग भी देखते थे कि लाठी का खेल होता था, तलवार का खेल होता था, मतलब अखाड़ा पूरा भीड़ उसको देखने के लिए होता था, लेकिन आज का हुड़दंग हो जाता है, डी जे बज रहा है, ये प्रशासन के लिए बहुत बड़ा कठिन मतलब समय होता है और जिसके कारण कुछ भी हो सकता है, प्रशासन इसीलिए सख्ती अपनाता है। तो अभी के जो यंग स्टार है अखाड़ा, क्योंकि आपने चौवन साल संभाल के रखा और उसके बाद आने वाले पीढ़ी को ये सब काम करना है, तो जो आने वाले पीढ़ी को क्या क्या चीज़ ध्यान देना चाहिए कि ये ramnavmi का पर्व शांतिपूर्वक बिताया जा सके?
देखिए, सबसे पहले तो मैं बोलूँगा कि जिला का जिला का डी सी महोदय और एस एस पी महोदय, इन्होंने ट्रेलर पे प्रतिबंध, डी जे पे सही बात है, डी जे में डी जे बजना नहीं चाहिए। भगवान राम का पूजा मर्यादा का आप भजन बजाइए, राम का गाना लगाइए। मैं इसका डी जे का खिलाफ हूँ और मैं टेलर का भी खिलाफ हूँ। चार सौ सात में विसर्जन करते हैं हम लोग। हम लोग अखाड़ा में मात्र पच्चीस तीस आदमी रहता है। हम लोग भेड़िया दसान लेके नहीं चलते हैं और बाबा को लेकर हम लोग विसर्जन करते हैं।
तो आप जो यंग स्टार है उसको, जो आज बच्चे जो तलवार लेकर और हल्ला गुल्ला कर रहे हैं और राम राम कर रहे हैं, तो उनको क्या संदेश देना चाहते हैं?
मैं उनको यही संदेश दे रहा हूँ कि आप लोग अखाड़ा किए के लिए आज हम तो चाहेंगे कि लड़की लोगों को आना चाहिए। अभी लड़की को आज आज का डेट में लाठी तलवार चलाना चाहिए, क्योंकि आज के आज के कोई भी सोच निकल जाता बदमाशी करके। वो अगर अपना हाथ पैर लाठी चलाना जानता तो दौड़ा के खड़े रह सकता है, आत्मनिर्भर अपने कर सकता है।
चलिए, सबसे बड़ी चीज़ है कि आप जमशेदपुर में मतलब कि आपका चेहरा और आप चुनाव क्षेत्र से भी लड़े हुए हैं, तो अभी के जो अखाड़ा है और कल के जो अखाड़ा है जो बीत गया और अभी जो चल रहा है और आने वाला समय इसका कैसे रूप होगा, क्योंकि जिस हिसाब से यंग इसको मतलब मजा लेते हैं, मजा लेने का बात नहीं तो संग मतलब भगवान हनुमान जी का संकट मोचन इतना बड़ा महापर्व को आज डाइवर्ट हो गया है, इसमें क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, सबसे बड़ा बात यह है कि आज का जो हमारा संसार है ये बहुत भगदौड़ का संसार आ गया है। पहले जिस तरह से मर्यादा पुरुषोत्तम राम का गुणगान गाया जाता था, राम आज भी राम का गुण गा रहे हैं लोग, लेकिन राम का गुण का साथ साथ अवगुण को भी लोग दर्शा रहे हैं, जो ये सरासर गलत है। सही बात है कि आज का डेट में मणिपुरी में जिस तरह का तलवारबाजी होता है, डंडा का खेल होता है, बनावटी का खेल होता है, हम लोग आज बीस तीस साल से हम लोग भी देख रहे हैं कि पूजा में किस तरह का खेल होता था। खेल में इतना उत्साह रहता था लोग कि अपने डंडा लेके घर से निकलते थे, तलवार लेके निकलते थे, लोग खेलते थे। आज के दौर में वो सब नहीं है, खाली लोग तीर तलवार लेके माने दर्शा रहे हैं कि भगवान राम ये का बजरंगबली का भक्त है। तो बजरंगबली का भक्त को भक्ति का हिसाब से मानना चाहिए, ना कि हुड़दंग करके मनाना। ये समाज के लिए भी अहित है और हमारे देश के लिए भी अहित है। लोग खेलते थे, आज के दौर में वो सब नहीं है, खाली लोग तीर तलवार लेके माने दर्शा रहे हैं कि भगवान राम ये का बजरंगबली का भक्त है। तो बजरंगबली का भक्त को भक्ति का हिसाब से मानना चाहिए, ना कि हुड़दंग करके मनाना। ये समाज के लिए भी अहित है और हमारे देश के लिए भी अहित है।
संतोष जी, कैसे अखाड़ा आप लोग निकालते हैं? जैसे एग्रीको में पूजा हो रहा है आपका, और कब उसका अखाड़ा का शुरुआत होता है, उद्घाटन कब होता है, कब उसको आप लोग नगर भवन करवाते हैं और कब विसर्जन?
आज आज रामनवमी है। आज हम लोग शाम को सात बजे अखाड़ा को नगर भ्रमण करेंगे, एग्री को मोहल्ला में घुमाएंगे, दस बजे रात का उसका ख़त्म करके अपना अखाड़ा में समाप्त करेंगे। कल हम लोग सात बजे झंडा निकाल पाँच बजे यहाँ से निकालना चालू करेंगे प्रोसेसन, और एग्री को गोल चक्कर, लाइट सिग्नल, आपका लिट्टी चौक, भुइयाडी चौक, कालिंदी बस्ती होते हुए पांडे घाट का विसर्जन करेंगे शांतिपूर्वक।
देखिए, रामनवमी का पर्व पूरी तरह वह पर्व जो हनुमान जी को समर्पित होता है, और हनुमान जी का एक नाम होता है संकट मोचन। संकट मोचन या पर्व भगवान जी से, या मैं भी अनुरोध करता हूं कि जमशेदपुर में किसी प्रकार का संकट नहीं है। जमशेदपुर को मिनी इंडिया कहा जाता है, यहाँ पर सभी समुदाय के लोग रहते हैं। हम चाहेंगे कि हनुमान जी से कि इस राष्ट्र की, इस जमशेदपुर की शांति व्यवस्था भंग नहीं हो, और ख़ास करके वह यंग स्टार जो आज गाना में तलवार लेकर करतब करते हैं, वह इसे समझे समझे और शांतिपूर्वक इस ramnavmi का पर्व को मनाए। और यही अनुरोध मैं भी करता हूं कि ramnavmi का पर्व धूमधाम से, भक्ति भाव से मनाया जाए, ना कि आप डीजे बनाकर डांस करके यह पर्व मनाया जाए। प्रशासन भी यही अनुरोध करता है कि आप यह पर्व शांतिपूर्वक मनाएं।
यह पर्व भगवान राम को समर्पित है, यह पर्व हनुमान जी को समर्पित है, जिन्होंने दुख के समय, जिन्होंने विकट के समय, संकट के समय उन्होंने खड़े होकर कैसे करके समस्या को समाधान करता है। तो आप एक अच्छे नवयुवक है, आप एक देश के अच्छे नागरिक हैं और सबसे बड़ी चीज़ है कि भारत देश के वह युवा है जो इस पर्व को शांतिपूर्वक मनाया जाए। हमें हमें संतोष जी को भी बहुत धन्यवाद देना चाहता है कि जो पत्रकार होते हुए भी चौवन साल इतने बड़े पूजा को सत मनाते हुए आ रहे हैं। यह जितने भी अखाड़ा समिति है उनके लिए भी एक आईना है। हम चाहेंगे कि इसी प्रकार ramnavmi का पर्व शांतिपूर्वक परिवार के साथ मनाएं, यही मैं अनुरोध करता हूं।
A D live का वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। साथ ही आप सभी को मिल रहे अपार प्यार सहयोग, उनसे भी ज्यादा धन्यवाद और आभार। A D live को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में जरूर दें। देखते रहे A D live.